तरकिए में आये भुकम के करण कई शहर भुदहा शहर हो गए है एक पुराना शहर है पजार्चिक इस समय हम पजार्चिक में हैं और ये पजार्चिक में जैसे ही आप दाखिल होते हैं तो आप इस तरीके से इमारते दिखती हैं ये इमारते खड़ी जरूर हैं लेकिन ये इमारते इस समय जरजर हो चुकी हैं खंड़र हो चुकी हैं और ये खाली इमारते हैं क्योंकि इनके अंदर अब लोग नहीं रहते हैं अधिकतर लोग यहां से सुरक्षित सानों पर जा चुके हैं अलग-अलग जगों पर जा चुके और आप चलते चले जाएए इस पूरे रोड के उपर आप जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो ये इमारतें जो हैं ये केवल खड़ी हुई इमारते हैं लेकिन इनकी इमारतों की दिवारों के उपर जो दरा रहे हैं उनको देखकर आप इस बात का अंद भी मोटी दरारे देखने को मिल रही हैं, इतनी मोटी दरारे हैं कि ये मकान अब सुरक्षित नहीं है और अगर यहाँ पर कभी लोग रॉटेंगी भी तो उन्हें इस मकान को गिराना ही पड़ेगा, वो इस मकान में नहीं रह सकते, ये देखिए किस तरीके से ये पूरा मकान नीचे आ गया है, और इस तरीके की तस्वीर इस पूरे इलाके के अंदर हर जगा देखने को मिलती है, और अब ये पूरे जो है, ये पूरे इलाके, ये पूरे जो घर है, ये अब वहाँ खंड़ार में हो चुके हैं, ये देखिए कंटेनर जो रखा हुआ है न, ये खंड़र हो गए हैं, और उन खंड़रों में अब डर लगता है, खास तोर पर आप्टर शॉक्स का जो डर है, और यहां जितनी दूर नजर डालिए, आज पास आपको इस तरीके के खंड़र और वीरानों की तस्वीर देखने को मिलती है, इसी तरीके से हर जगा, ये बाज तरीके से यहां पर जो बचाओ का काम भी रहा होगा, जिन लोगों को निकालने का काम भी रहा होगा, यहां बुल्डोजर के निशान जो हैं, वो बताते हैं कि यहां से अब बुल्डोजर भी जा चुके हैं, यहां पर अब किसी को तलाश करने की जो कवायत थी, वो नहीं और के चल रहे हैं? यहां पर अब केवल मल्बा है, वो मल्बा है, लोगों के घरों का मल्बा है, वो מאजी आ वी और का सामान यहां पर पढ़ा हुआ है। आप देखीं कि यह गर का सोफा रहा हुगा, कालीन रहा हुगा, यह तमाम चीजें हैं यहां पर नजर आ रहे हैं और आप चलते चले जाईए यह फिलाल यहां पर चुक्कि इसको नीचे कर दिया गया है इसलिए फिलहाल सुरक्षित है लेकिन हम बहुत आगे नहीं जाएंगे इसलिए नहीं जाएंगे क्योंकि यह इमारतें यहां अब भी जब आफटर शॉक्स आते हैं तो आफटर शॉक्स से कारण यह इमारतें जो हैं यह असरक्षित हैं लेकिन आप देखें कि इस तरीके से जो लोगों के घरों के सामान है यहां पर किसी का वाडरोब जो है किसी के अलमारी जो है वो शायद तूटी होगी और उस तूटी अलमारी का जो तमाम सामान है वो बिखरा हुआ है दर्वाजे यहां टूटा हुआ पड़ा है यह आप देख सकते हैं यह यह बर्बादी का मनजर है यह उन तमाम लोगों के लिए भी एक तरीके से नसीहत है खास तोर पर जो लोग सिस्मिक जोन के अंदर सेंसिटिव जोन के अंदर रहते हैं यहां पर बढ़ का कनेक्शन और पाणि का कनेक्षन नहीं मिलता है ऐसे में बड़ा सवाल इस चीज को लेकर है कि यह इमारतें जिनके लिए पैसा लिया गया था जिनको हुन को इस तरीके से बनाया जहाना चाहिए था कि वह अर्थको के रिजिस्टन्ट के लिए भी बहुत सारे सवाल हैं यह इमारा जो है इसके अंदर उपर से लेकर नीचे तक अगर आप नज़र डालें तो कोई बड़ा क्रायक या कोई बड़ी जो टूट है तूट-फूट है वो देखने को नहीं मिल रही है यहां तक कि इसके अंदर शीशे भी लगे हुए ह यह building अभी भी खड़ी है यहां पर यह अच्छे construction और बुरे construction के बीच का भी एक नमूरा इसका अंतर भी आप देख सकते हैं कि अगर earthquake resistant structure बनाया जाता है और इस तरीके से एक बहतर construction किया जाता है तो इस भारी भूकंप को से भी बचना मुम्किन है और इस तरीके से संभव हो सकता है लेकिन अगर construction quality ठीक नहीं है अगर निर्मान जो है भुकंप के इस इलाके के अंदर जहां पर भुकंप इस तरीके से आते रहे हो वहां अगर construction की quality ठीक नहीं होती है जरा सी भी चूक होती है तो वह चूक कितनी जानलेवा थाभिज हो सकती है और कितनी जिंदगि पेरे पीछे जो आप इमारत देख रहे हैं न ये महस कुछ मिंटों के अंदर ये इमारत भरभरा कर नीचे आ गई इसके अंदर दस लोगों की मौत हुई है और पूरे शेहर के अंदर लगभख ऐसा ही हाल देखने को मिल रहा है और लोग अपने घरों को छोड़ कर इस तरीके से टेंटों में रह रहे हैं गाडियों में रह रहे हैं जितनी घर, ग्रहस्ती, बस्ती जो कुछ थी वो फिलहाल इसी तरीके से सड़कों पर सिम्टी हुई नजर आ रही है, जिन घरों के अंदर हीटरिंग सिस्टम काम किया करते थे, वो इस समय लकडी पर जला कर इस तरीके से अपना खाना पका रहे हैं, टेंटों में रह रहे हैं, उन तूटे हुए बरबाद घरों के अंदर से जो सामान लाने की कोशिश हो रही है, कि कि किसी त अच्चे हैं, इस तरीके से आप देखें कि किस तरीके से हस्ती खेजती जिन्दगियां अचानक उजाड हो गई हैं, ये जलता हुआ अलाव नहीं, बलकि जलता हुआ दर्द है, जिसके अंगारों से रहरे के लप्टे निकलती हैं, और ये लप्टे लोगों के चेहरे पर आँसू की तरहां बेहती हैं, क्योंकि जिन लोगों ने अपने परिवार वालों को खोया है, इस इमारत के अंदर जोहां अब केवल मल्बे का डेर है, चेहलों की मौत इस इमारत के अंदर हुई, और अभी भी यहां पर जो काम चल रहा है, वो अब केवल उन लाशों को उन्ने का काम चल रहा है और इस बिल्डिंग में मलवे की तरहा जो सब कुछ था वो समेट दिया जा रहा है परिवार के लोग अब भी यहां पर बैठे हुए हैं किवल इस आस में कि शायद कुछ बच जाए शायद कोई चमतकार हो जाए और उन चेहरों के उपर उदासी है उ इलाज इसलिए भी नहीं है क्योंकि यह प्रकृति की मार है और एक ऐसी मार है जिसके आगे इंसान लाचार और बेबस नजर आ रहा है जरा आपको एक बार फिर दिखाने की कोशिश करते हैं यह पजार्चिक शहर का वो की वो इमारत है जो की ढह गई बताया जाता है कि ती अब्स को शचाने की कोशिश कर रही है यह पर लोग इस जगा को नहीं छोड़ पा रहे हैं खास्तोर पर जो भी क्र चेंश लाए गई बाद भी लोग इसमें से जिंदा निकल के आ रहे हैं उन्हें बचाया जा रहा है तो यही वो कारण है कि लोग उस आस के अंदर यहां बैठे होते हैं हाना कि धीरे धीरे हर घंटे के साथ में बचाव करने वाले लोगों की जो ताकत है उसके अंदर भी यह दर्द का किफांस लगातार चुबती है कि शायद अगर थोड़ी जल्दी आ जाते तो किसी की जान बच सकती थी साथ ही जो लोग यहां पर बैठे हैं उन्हें भी ऐसा लगता है कि शायद अगर कुछ जल्दी मदद मिल जाती किसी तरीके से वो निकाल पाते अपने उन लोगों को तो शायद जिन्दगी बर का ये दर्द उनके साथ नहीं रहता लेकिन इसके आगे वो भी लाचार हैं बेबस हैं कैमरेमन मान के साथ प्रणाय उपाद ध्याय पाजार चेक एबीपी निउज